Question number ten, tenth question है हमारा एक्स स्क्वेयर माइनस का टेन एक्स और प्लस का ट्वेंटी फोर, इसको करना है फैक्टराइज। एल हम प्राइम फैक्टर्स किसके लेते हैं? कांस्टेंट टर्म के, इसके। तो ट्वेंटी फोर के हमने क्या किए, प्राइम फैक्टर्स लिए। ट्वेल्व आएगा, टू से सिक्स आएगा, टू से थ्री आएगा, थ्री से वन आएगा। ठीक है, इन फैक्टर्स को ऐसे अरेंज करना है कि ऐड करने के बाद दोनों को कितना आना चाहिए, माइनस का टेन, और इन्हीं दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आना चाहिए, प्लस का ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो ये आना चाहिए। तो हम करके देखते हैं माइनस का टेन कब मिलेगा हमें। देखो मैं इसको अगर लूँ टू और बाकी के लिख लूँ टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो देखो आपको टेन मिल सकता है इससे कैसे भी, बिल्कुल मिल सकता है। अगर आप ऐसा लिखें तो दोनों को इनको ऐड करोगे तो ये आएगा कितना, माइनस का टेन। क्या इन दोनों को मल्टीप्लाई करके, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके क्या ट्वेंटी फोर आ रहा है? ट्वेंटी फोर आपको कैसा चाहिए, प्लस का। क्या आ रहा है प्लस का? तो नहीं आ रहा। तो ये तो चीज़ गड़बड़ हो गई। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसकी मल्टीप्लाई करूंगा तो माइनस का ट्वेंटी फोर आएगा, लेकिन हमें क्या चाहिए, प्लस का ट्वेंटी फोर। तो ये वाला तो आपका गलत हो गया। अब कुछ और चेक करते हैं। अगर मैं लिखूँ फोर और टू थ्री जा लिख लूँ सिक्स, तो क्या आपका किसी तरीके से माइनस टेन आ सकता है? हाँ आ सकता है। अगर मैं दोनों माइनस के ले लूँ तो, तो माइनस का टेन। क्या इन दोनों की मल्टीप्लाई प्लस का ट्वेंटी फोर आएगी? बिल्कुल आएगी। तो एक तो हमारा माइनस का फोर है और दूसरा हमारा माइनस का सिक्स है। कुछ बच्चों को ये डाउट होता है कि अगर सर हम इसको इधर लिख दें, इसको इधर लिख दें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो हमारा दोनों को ऐड करके माइनस का टेन आ रहा है और दोनों को मल्टीप्लाई करके हमारा प्लस का ट्वेंटी फोर आ रहा है। तो आप क्या लिखोगे, देखो एक्स स्क्वेयर, ठीक है, माइनस के टेन एक्स को क्या लिखोगे, माइनस का फोर एक्स और माइनस का सिक्स एक्स और प्लस का ट्वेंटी फोर। ओके, इसके बाद फर्स्ट टू से कॉमन लेना होता है, इससे कॉमन लेंगे। दोनों के पास एक्स है, एक्स को बाहर करो तो एक्स माइनस फोर। अब ये जो ब्रैकेट आया है, इस ब्रैकेट को जस्ट इसके बराबर में उतार दो, ठीक है, यहाँ एक ऐसा नंबर लिखना है जिसकी मल्टीप्लाई इससे करूँ तो ये आए और उसी नंबर की जब इससे मल्टीप्लाई करूँ तो ये आए। तो देखो x तो है, माइनस का सिक्स चाहिए तो माइनस का सिक्स लिख लो। अब चेक करके देखो क्या इसकी मल्टीप्लाई इससे करके ये आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। क्या इसकी मल्टीप्लाई इससे करके ये आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। तो यानी कि हमारे पीछे के सारे स्टेप्स करेक्ट थे। इसके बाद क्या करना होता है, इसके बाद आपको इसमें और इसमें देखना है कॉमन क्या है, मतलब पूरे में कॉमन क्या आ रहा है। तो देखो x माइनस फोर जो है ना ब्रैकेट दो बार आ रहा है, तो आप उसको कितने बार लिखोगे, एक बार। तो ये ब्रैकेट जो था वो लिख दिया। अगले ब्रैकेट में वो चीज आएँगी जो ब्रैकेट में नहीं है। देखो ब्रैकेट में एक तो ये नहीं है, ये ब्रैकेट के बाहर है, यहां लिखो, और एक ब्रैकेट के बाहर ये लिखा है देखो, तो ये लिखो। ये हमारा फैक्टराइज हो गया, यही हमारा आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।